अलो दोस्तों नमस्कार दोस्तों हमारे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है आज हम बात करने वाले हैं एलायमेंट के उपड़ जैसे कि आप देख पा रहे होगे दो यहां पर टैलस लगा हुआ है एक यहां पर रेडियल लगए और दुसरा ऐगल टो और एक्षियल करना है इसका और इसकी पीशे में क्या है और कितना रिडिंग आ रहा है उसकी पीशे में जानेंगे इस वीडियो में ठेक और देख पा रहे होंगे यहां पे फैन है जो कि स्क्राइड हो चुका है और हमारा मोटर है जतने हैं लिए पारा मोटर है चलो चली स्टाट करते हैं वीडियों कि करें अब देखते हैं क्या रीडिग आरा नहीं रहा से दोस्तों अभी देख पारे हैं आप जीरो है पुरा डाल गेच में और एक्षेल भी रिडिंग जो है एक्षेल रिडिंग भी यहां पर जीरो है और यहां पर भी जीरो है रेडियल दोनो रिडिंग टॉप में जीरो करके और हम जीरो देट कि आउं अब इसको नाइंटी डिगरी लें यहां पर थीक है तो हमने इसको अभी घुमाके कि देखे यहां पurm करके रखा हूं यहां पर आ गया है तो निचे में इसका रीडिंग नहीं देखेंगे देखना वह देखाना चाहते हैं प्रयास करते हैं देखाएं आपको रीडिंग थे तो यहां पर दोस्तों तो यह बहुत थी मतलब की मस्कील का बात है यह रीडिंग पढ़ना यहां पर आपको माइनस जीरो वन दिखरा होगा यह है एक्सियल और यहां पर जो है यहां पर जो है यहां पर जो है यह माइनस जीरो टू है तो अब हम इस रीडिंग को किसी जगा पर नोट करते हैं चलिए अब हम इसके जो टैर्मिनल बॉक्स होता इसी को पर नोट करते हैं तो हमने एक अल्रेडि ग्राफ बना कर रखा हूं यहां पर एक्सियल हो और एक है रीडियल ठीक है तो हमारा जो टॉप था ओजीरो था ठीक है और रीडिंग जीरो में था ठीक है तो हम देख हमारा मोटर किधर से रोटेट होता है रो दिया रहता है उसको हमुशी तरह से रोटेट करते हैं ठीक है तो हमारा जो रीडिंग है यह जो एक्सियल का जो रीडिंग हमने अफी दिका हूं एक्सेल का रेडिंग जो है वह 01 माईनस में है और यह 02 माईनस में ठीक है यानी एक्सेल जो हमारा है यह यह-0.01 है ठीक है यानी 0.01 है एक्सेल और रेडियल जो है वह भी हमारा है माइनस जीरो पॉइंट जीरो टू है ठीक है दोस्कों अब हम इसको घुमा के ले चलेंगे बोटम में यानि डाउन में यानि दोस्के पर फिखशे पर मुशन ले चलेंगे घुमा ना बवू ध्युक्त है जब देनी देखिये गोमा देरे दिट्रह और तोड़ा और तोड़ा बस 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 मारकिंग यह क्या है तो हम सब्सक्राइब चलते हैं अब जाओ आप लोगों को देखाते हैं कि इसमें कितना क्या है तो सबसे पले एक्सेल देखते हैं जोस्तों यहां पर एक्सेल है बड़ा क्लियर टूल ही आपा रहा है ठीक है न है यहां हम सी डिल 남자 हमारा है ओ माइनस ऑसरी बलसली तो है टेकिन के बलसली को है एकसेल और हम माइनस में हमारा जो है साली का ओ गया है 103 मिश्पर लेंगे जहां पर हमने रीडिंग लिख रहा था वहां पर हम इसको रीडिंग को बाटम में लिखेंगे एक्षियल था हमारा मैंस ए स्चेयल प्लस 0.02 था ठीक है और हम देखेंगे हमारा रेडियल कितना था तो ये माइस में था सोरी माइनस में था माइनस जीरो पाइंट जीरो थी था ठीक है ना तो दोस्तों आप देख पा रहे होंगे पूरा रेडिंग इस तरह से लिखा जाता है अब साइड में लो भाई उस साइड लिए हुआ है 270 डिगरी पाफ हम इसको रोटेट करके लिए चलते हैं घुमाओ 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 तो और देखें दोस्तों हाँ तो हमागे इसको घुमा के लेकिं तो इस साइड में जो हमारा रेडिंग आ रहा है एक्सेल है प्लॉस जीरो पॉइंट जीरो पॉइंट जीरो थी है है इस साइड में माइनल जीरो पाइंट जीरो थीरो ठीक है और हमारा जो रेडियल आ रहा था वह आ रहा था हमारा जीरो पॉइंट माइनस जीरो पॉइंट जीरो पॉइंट जीरो थी आ रहा है था ठीक हो तो हमारा रेडिंग हो गया अब इसको आंट पर लेकि चलते हैं टॉप गुमाओ टॉप पर ले जा टॉप पर उए प्युमाओ बस बस और थोड़ा बस बस तो दोस्तों हम टॉब से देख पा रहे होगे कि हमारा जो टॉब बेंगर एक्सिल वह 0 है और तो एक्स्यल हमारा जो है वो 00 है ठेक है टॉप पे भी और रेडियल जो है वो माइनस 0.01 है ठेक है ना 0.01 है तो अब हम क्या करेंगे दोस्कों कि यहां पर जो हमारा नीचे में रेडियल देखेंगे है है नीचे में जो रिडिंग है-0.03 है और टॉप में हमारा जो 0.01 है तो अब यह 0.03 में से 0.01 माइनस कर देंगे तो हमारे पास माइनस 0.02 बचेगा ठीक है तो यह जो अमारा रेडियल है वो टॉप बटम सही है ठीक है अब हम साइड देखेंगे यहां पर साइड में हमारा जिरो टू है माइनस में और इधर है हमारा जिरो थ्री माइनस में तो यानि यह भी हमारा जिरो वन में है साइड भी यानि रेडिया लेडिंग यह सही है अब हम बात करते हैं एक्सेल के लिए तो एक्सेल हमारा इधर साइड देखते हैं साइड में हमारा माइनस जिरो है और यह साइड में जो है प्लस जिरो पन जिरो फोर हो जाएगा ठीक है तो यह हमारा टॉप में जो था ओ जिरो जिरो था अभी हमारा जब हम प्लस जिरो पाइंट जिरो है ठीक है तो यह हमारा जो टॉप बाटम है और नीचे में ज्यादा आता है ठीक है तो हम इसको सिंपल सा जानते हैं कि पिछे से निकाल देंगे या आगे से भगे उठा देंगे अगर रीडियल भी आउट होगा तो हम आगे से सिंप ढालेंगे और पिछे से निकाल भी देंग ठीक है तो यह हमारा गत्ता है फेल हो फोलता हुआी से इसके तशेदम करना है तो यह चारो साइड हमारा उतना गया पा रहा है ठीक है अब हम बात करते हैं कि जैसे कि मैं चले कि हमारा हो जेंटल हो गया तो जेंटल की दूस्तों हमको कुछ नहीं करना है है यहां पर मैं जैक बॉल्ट सिस्टम लगा कर रखाऊंगे इसको बस जीधर हमारा माइनस होगा म आगे युछ जीधर क बंग्त लाका माइनस हमारा मेंटेन होगा करते हैं खु से करते हैं कई कहई ज्यादा ज़र्बा होने के करान्स दूस्ति दूस्ति करना नहीं धुल्ट साइज का में तब फिकल्न sd5 कड़ते हैं कर लेंद होदा जाना से नसकाला डबल कर दिए तो डबल ही डालना नहीं त्रीपल भी जहां जीसा है लंबा है तो उसकी लिए अलग कल्प्लेशन है ठीक है तो सबसे सिंपल फंड आई है कि हम जाएंगे पहले साइट सही कर लेंगे साइट साइट हमारा जो जाहिए हो गया तो हम क्या करेंगे टोप बोटम पॉइंटा है तो बयंगे तो मगोट नि第一 ऑख है टो मान क्या करेंगे और रच्वतल पीच में हो नीचे परिशंट आट है जानी तो हम क्या करेंगे पॉंट वन डालेंगे तो हम क्या करेंगी प्फाइब पीछे में अगर ऊपर आगे में पॉंट्वान पॉंट्वन पॉंट्व को निकाल देंगे और आगे से निकाल लूंगे तो आगे सिमिंग करेंगे नहीं तो फिसर से सिम निकाल मेंगे तो यह सिंपल फंड आया ज्यादा कुछ टेंसर नहीं है अगर एक्षियल आप फिलर के से मेंटेन कर लेते हैं तो मोटा मोटी हमारा एक्षियल लेडिंग ट्याल गेस पर आ जाता है ठीक है उसके बाद से हमारा अब दे है ठीक है तो 0.4 का डबल कर देंगे ठीक है तो यह सबसे सिंपल फंड है और बहुत असान तरीका है इसका अलाइमेंट करने का ठीक है और इसमें कोई ज्यादा परसानी नहीं है ठीक है आप लोग देख रहे होंगे और बोलेंगे कि ठीक है दोस्तों आप यहां पर तीथ लगाये थे वह भी टॉप में लगाये हैं ठीक है अच्छा ने लेकिन दोस्तों क्या है ना तो दोनों कप्लिंग के जो गार्ड है जो डिस्टेंस है वह बहुत ही काम है ठीक है यहां पर डालीज लगाना बहुत ही मुश्किल हो रहा था इसके होएसा हमने यहां पर कीथ के यह अब्धियो को लाइक कर सैनल पर नए है तसक्रीच हमारे चैनल को सिस्क्राइब कर नूस्तों को करी हैं अगला वाइ और दोस्तों करेंगे अग्ला अगला बात जैसके collect के तक दो साव्किन का स्टाइयोध